Hi friends, welcome to my channel Harsh Priya ki kitchen. आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिससे आप अपने बच्चों के बाहर के कुरकुरे खाना बंद करवा सकते हैं। ये स्नैक्स एकदम मार्केट के जैसे लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल हैं और हेल्दी भी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। एकदम क्रिस्पी और करारे बनते हैं, एकदम कुरकुरे के जैसे। और क्या आपको पता है ये हमने बनाए हैं बचे हुए चावल से। क्या आप सोच सकते हैं कि बचे हुए चावल से ऐसे भी कोई रेसिपी बन सकती है? तो इस रेसिपी के लिए हम लेंगे सबसे पहले एक प्याज, मीडियम साइज़ की प्याज लेंगे और इसके साथ में मैंने ली है तीन लहसुन की कली। ये बच्चों की फेवरेट बन जाएगी जब आप इसे बनाकर उनको खिलाएंगे। तो यहाँ पर अब लेंगे एक टेबल स्पून नारियल का बुरादा या कोकोनट पाउडर। इन्हें हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से ग्राइंड कर लिया है। बाकी की चीज़ें और ग्राइंड करेंगे तो प्याज अच्छे से ग्राइंड हो जाएगी। अब इसमें डालेंगे हम एक छोटी चम्मच जीरा। आपके पास अगर जीरा पाउडर है तो वो भी डाल सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पर ये है सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो कि है हमारे बचे हुए चावल। कल मैंने आपके साथ एक और बचे हुए चावल की रेसिपी शेयर की थी और ये दोनों चीज़ें मैंने एक ही साथ बनाई थी, तो इसकी वीडियो मैं आज शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर देखिए एक छोटी कटोरी मैंने बचे हुए चावल लिए हैं और बाकी के जो चावल थे उसकी मैंने कल रेसिपी बनाई थी, उसे भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थी। तो ये सारे चावल ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। इसके बाद लेंगे एक कटोरी चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप चावल को ग्राइंड करके चावल का आटा बना सकते हैं। तो देखिए दोनों चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर आ, मतलब पीस लिया है इनको साथ में और बहुत ही अच्छा सा इसका ये मिक्सचर बनकर तैयार हो चुका है। सिर्फ प्याज के रस जो निकलता है ना, उस रस से ही ये हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। एक्स्ट्रा पानी डालने की इसमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो अब इस मिक्सचर को हम एक मिक्सिंग बाउल में निकालेंगे। इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच सफ़ेद तिल। आपके पास अगर सफ़ेद तिल नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। इसके बाद ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स, और ये घर के बनाए हुए चिली फ्लेक्स हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबल स्पून तेल। अगर आप बड़ी कटोरी चावल भरकर ये स्नैक बनाने वाले हैं तो दो टेबल स्पून तेल डालिएगा। इसके बाद ऐड करेंगे फ्लेवर के लिए करी लीव्स। इसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है एकदम बारीक। अगर करी लीव्स नहीं है तो आप हरा धनिया भी डाल सकते हैं या फिर कसूरी मेथी डाल सकते हैं। तो अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तेल जो हमने डाला है ना, इससे ये डो एकदम चिकना हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छे से हम डो को अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और देखिए एकदम सॉफ्ट डो बनाकर हम रेडी करेंगे। अगर आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप एक छोटी चम्मच इसमें पानी डाल सकते हैं, पर ज़्यादा नहीं डालना है। तो ये देखिए हमारा डो रेडी हो चुका है। इसे हम रेस्ट पर भी नहीं रखेंगे, डायरेक्ट हम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए एक चकला ले लिया है मैंने, इस पर चावल का आटा डस्ट कर दिया है थोड़ा सा, और जो हमने मिक्सचर बनाकर रेडी किया है, जो ये डो है, इसे भी हम चकले के ऊपर रखेंगे। सूखा आटा डाल देते हैं थोड़ा सा, चावल का आटा ही डालना है, और आप चाहें तो गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं।
अब इसे हम अच्छे से बेल लेंगे। जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, उससे हल्का सा मोटा रखना है बस, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा मोटा ही रखेंगे हम। तो इससे क्या होगा कि हमें इसको बेलने में या उठाने में आसानी होगी और जो हमारा नाश्ता या स्नैक बनने वाला है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। अब मैंने यहाँ पर एक स्केल ले ली है, उसकी हेल्प से मैं इसको एक साइज़ में पीसेस में कट करूँगी। आप किसी भी आकार में इन्हें बना सकते हैं। आपके पास अगर कोई कटर है जो अलग अलग डिज़ाइन में आती है, उस कटर से भी आप ये बना सकते हैं। तो देखिए, स्केल से कट करना बहुत ही आसान होता है। सारे ही जो स्नैक बनेंगे वो एक ही साइज़ के बनेंगे और दिखने में भी एकदम मार्केट के जैसे लगेंगे। तो देखिए, पहले मैंने इसको सीधा कट किया, अब मैं इनको थोड़ा तिरछा कट कर रही हूँ। तो इस तरह से डायमंड डिज़ाइन में कट हो जाएंगे और इनको हम ट्रायंगल शेप देंगे। तो इसके लिए एक बार और हम इन्हें कट करेंगे। तो देखिए, सारे ही डायमंड शेप में मैंने पहले कट कर लिए हैं। अब जो साइड से एक्स्ट्रा आटा है ना, उसे हम हटा देंगे। अगर आपने मेरी कल की वीडियो नहीं देखी है ना चावल के कटलेट वाली, तो ज़रूर से देखिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी है वो। और उसके साथ में अगर आप ये वाला स्नैक भी दे देते हैं ना, तब तो खाने वाले को मज़ा ही आ जाएगा। तो देखिए, अब जो जॉइंट्स हैं ना, उस पे से हम इन्हें वापस से कट करेंगे तो ये एक ही साइज़ के ट्रायंगल शेप में कट हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, वापस से स्केल रख रही हूँ मैं, और यहाँ पर देखिए जो जॉइंट्स हैं ना, इन पर से हमें कट करना है। तो ये इक्वल साइज़ में कट होंगे ट्रायंगल्स। आप चाहें तो इन्हें लंबा लंबा, गोल गोल या फिर जैसे डायमंड्स में कट किया है ना काजू कतली के आकार में, वैसा भी इन्हें बना सकते हैं। और देखिए, मैं इनको बीच में से एक बार और कट कर रही हूँ ट्रायंगल्स के रूप में। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही हो ना, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर मैंने आप एक को एक उठाकर दिखाया, देखिए कितना प्यारा सा लग रहा है ना ये तिकोना, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है और एकदम एक ही साइज़ में ये कट हुए हैं। साइड से भी हम जो पीसेस उठाएंगे वो भी ट्रायंगल्स हैं, बहुत ही ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं ये, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और साथ ही बहुत ज़्यादा टेस्टी। अब मैं इन्हें ऑयल में फ्राई करूँगी। आपके पास अगर एयर फ्रायर है तो प्लीज़ आप उसे एयर फ्रायर में कुक करिएगा, तो उससे भी ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे और साथ ही हेल्दी भी रहेंगे। आपको इस तरह से ऑयल में फ्राई नहीं करना पड़ेगा। तो मैंने एक एक करके ऑयल में इन्हें डाल रही हूँ और मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें फ्राई करेंगे। पहले आप ऑयल को अच्छे से गर्म कर लीजिए, फिर लो कर लीजिए और उसके बाद में जैसे ही आप इनमें सारे स्नैक्स डाल दें तो आप इन्हें मीडियम गैस को मीडियम कर दीजिएगा। तो अभी मैंने आधे स्नैक्स फ्राई कर रही हूँ। बहुत ही अच्छे से गोल्डन कलर आने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। लगभग पाँच से छः मिनट का समय लगता है। जब भी चावल बच जाते हैं ना, तो आप उन्हें फ्राई करके खा लेते हैं या फिर ज़बरदस्ती फिर से दाल फ्राई बनानी पड़ती है और चावल को अलग से जीरा राइस करना पड़ता है। लेकिन ये रेसिपी आप ट्राई कीजिएगा, आप हमेशा चावल बचाएंगे और यही बनाकर ट्राई करेंगे। सच में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है।
तो देखिए, मैंने अच्छे से इन्हें गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लिया है। लगभग पाँच से छः मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है ये। तो इन्हें अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और जो एक्स्ट्रा ऑयल है उन्हें भी निकलने देंगे आसानी से। तो देखिए, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हमारे ये स्नैक्स बनकर रेडी हुए हैं, एकदम मार्केट के जैसे और कुरकुरे के जैसे हैं ये। तो जो बाकी के स्नैक्स बचे हुए हैं, उन्हें भी हम ऑयल में फ्राई करेंगे अच्छे से। पाँच से छः मिनट में ये भी अच्छे से फ्राई हो जाएँगे। अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इनको फ्राई करना है। ये देखिए, बहुत ही प्यारा सा कलर आया है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। तो ये लीजिए, हमारे सारे स्नैक्स रेडी हो चुके हैं। और कमाल की बात ये रहेगी कि इन्हें हमने भले ही ऑयल में फ्राई किया है, लेकिन इनमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं होता है। ये आप जैसे एयर फ्रायर में कुक करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही रहेंगे। अब मैंने एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए इस पर डाला है मैगी मसाला। आप पास्ता मसाला या फिर चाट मसाला भी डाल सकते हैं और बिना इनके भी इन्हें खा सकते हैं। तो देखिए, मैगी मसाला डालकर मैंने इन्हें अच्छे से मिक्स कर दूँगी और प्लेट में निकाल रही हूँ। तो आप देख सकते हैं सारे ही जो स्नैक का जो साइज़ है एकदम बराबर है। कोई नहीं कह सकता कि ये आपने घर पर बनाया है, बिल्कुल मार्केट के जैसा लगेगा। तो कैसी लग रही है आपको आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये फ्लेवरफुल स्नैक्स ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आप चाहें तो इन्हें होली पर भी बना सकते हैं। तो ये देखिए एकदम क्रिस्पी सा है हमारा स्नैक, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बच्चों का सच में ये फेवरेट बन जाएगा, इतना ज़्यादा मज़ेदार है।
वीडियो पसंद आए हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी holispecial recipes आके ज़रूर से देखिएगा। Thank you so much for watching.